नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं रुखसार आप सभी का स्वागत करती हूँ इस अद्भुत गेम शो में जिसका नाम है kaun banega I A S, a journey from an aspirant to administrator, presented by A A Shah's I A S Institute. दोस्तों, हमारे देश में आई ए एस बनने के ख्वाब कई नौजवान अपनी आंखों में लेकर घूमते हैं, लेकिन साकार सिर्फ उन्हीं के सपने होते हैं जिनके पास होता है बुलंद हौसला और उन सपनों को साकार करने की हिम्मत और लगन। तो बस खुद पर भरोसा रखें और अपने मुकाम की तरफ बढ़ते रहे, आप उस मुकाम पर एक दिन जरूर पहुंचेंगे। इसी दिशा में हम आपके लिए लेकर आए हैं ये गेम शो जिसका नाम है kaun banega I A S, जिसमें हम आपसे पूछेंगे कुछ जनरल नॉलेज यानी कि सामान्य ज्ञान पर क्वेश्चंस, उसके आपको सही जवाब देने होंगे और अगर आप उसके सही जवाब देते हैं तो आप जीत सकते हैं कुछ एक्साइटिंग प्राइजेस जैसे कि किंडल, स्मार्टफोन या फिर टैबलेट। तो गेम की शुरुआत हम करेंगे फास्टेस्ट आंसर फर्स्ट है, जिसमें जो सबसे तेज जवाब देगा इसका वो आएगा हमारे साथ यहाँ हॉट सीट पर और खेलेगा हमारे साथ kaun banega I A S. तो हमारा आज का फास्टेस्ट आंसर फर्स्ट का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। Arrange the following powers or dynasties in the order in which they first ruled India from Delhi. Delhi से इंडिया पर शासन करने वाली इन डायनेस्टीज को आपको सबसे पहले से अंत तक अरेंज करना है। A British, B Mughal, C Chauhan या डी लोधीस। आपका समय शुरू होता है अब। शुरू से अंत तक आपको इन्हें अरेंज करना है। समय समाप्त हो चुका है। आइए देखिए इसका सही सीक्वेंस क्या है। सबसे पहले आता है सी चौहान्स, उसके बाद आता है डी लोधीस, उसके बाद आता है बी मुगल्स और अंत में आता है ए ब्रिटिश। तो आइए देखते हैं सबसे तेज इसका जवाब किसने दिया है। Demal Gupta from Jammu. Let's welcome Demal Gupta on the stage. Please Demal Gupta, can we have you on the stage? Demal Gupta, हम आपका स्वागत करते हैं kaun banega I A S में। Please have a seat.
Thank you ma'am.
तो देमल, आपको कैसा लग रहा है के बी आई में आके?
हाँ, मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है के बी आई में आके। मेरे को आपके जो प्रोग्राम का रजिस्ट्रेशन लिंक है, मैं ए ए शाह इंस्टीट्यूट का ये मतलब सोशल मीडिया पे फॉलो करता हूँ उनके यूट्यूब चैनल्स को, तो मेरे को एक ईमेल से इंफॉर्मेशन मिला यहाँ का।
ओके ओके, अच्छा, क्या बात है, क्या बात है, तालियां बजती रहनी चाहिए। तो देमल, गेम शुरू करने से पहले हम आपको गेम के नियम बताना चाहेंगे। इस गेम में आपके पास होंगे टोटल दस क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे और होंगे चार पड़ाव। पहला पड़ाव होगा तीन क्वेश्चंस पे, दूसरा होगा पांच पे, तीसरा सात सातवें क्वेश्चन पे और आखिरी पड़ाव होगा दसवें क्वेश्चन पे। अगर आप दस क्वेश्चन पार कर लेते हैं तो आप जैकपॉट जीत सकते हैं, ठीक है। और अगर आप कहीं अटक जाते हैं किसी भी क्वेश्चन पे तो आपके पास होगी तीन लाइफ लाइन।
पहली लाइफलाइन है आपकी ऑडियंस पोल, यहाँ बैठी हमारी जनता जनार्दन से आप पूछ सकते हैं उस सवाल का जवाब जहाँ पे आप अटक गए हैं। दूसरी लाइफलाइन है आपके पास फिफ्टी फिफ्टी, जहाँ पे आप कोई भी दो गलत ऑप्शंस हटा सकते हैं। और तीसरी एक्सपर्ट एडवाइस, जहाँ पे हमारे एक्सपर्ट आपको उस उत्तर को सॉल्व करने में मदद करेंगे आपकी। तो शुरू करें हम ये गेम फिर आपके साथ।
Yes ma'am.
चलिए फिर हम खेलते हैं देमल गुप्ता के साथ kaun banega IAS. तो देमल गुप्ता, नजर अपनी स्क्रीन पर, अब आने वाला है पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन ये रहा, कंप्लीट the proverb, नाच न जाने डैश। ए कमर टेढ़ी, बी आसमान टेढ़ा, सी आंगन टेढ़ा, डी मुंह टेढ़ा। और आपका समय शुरू होता है अब।
The right answer is option C.
Okay, so are you sure with it?
Yes ma'am.
Lock कर दिया जाए?
Yes ma'am.
Okay computer जी, देमल कह रहे हैं ऑप्शन सी सही है, तो बताइए ऑप्शन सी सही है या नहीं? ऑप्शन सी बिल्कुल सही उत्तर है। तालियां बजती रहनी चाहिए। क्या बात है, कैसा लग रहा है देमल आपको यहाँ आके? आप हमें कुछ जम्मू के बारे में बता सकते हैं, आप वहाँ के हैं तो?
हाँ मैम, मेरे को यहाँ आके बहुत अच्छा लग रहा है। जम्मू के बारे में मैम, जम्मू एक बहुत ही खूबसूरत जगह है।
बिल्कुल बिल्कुल, जम्मू तो हमारे देश का एक बोल सकते हैं कि गहना है।
जी मैम, वहाँ पे बहुत सारी जगह, अगर आप मतलब घूमने के शौकीन हो तो वहाँ पे बहुत सारी अच्छी अच्छी जगह घूमने के लिए। वहाँ पे आपको लाइक एडवेंचरस टूरिज्म मिलेगा, आपको बहुत सारी लेक्स है देखने वाली।
जी जी जी,
वहाँ पे रिलीजियस टूरिज्म भी है बहुत अच्छा। बाकी मैम जम्मू ओवरऑल बहुत अच्छा है। मैं बताता हूँ, कभी आप आके घूमे, आपको अच्छा लगेगा वहाँ पे।
बिल्कुल बिल्कुल, जरूर आएंगे हम। ये चाहेंगे कि देमल गुप्ता ही हमें घुमाएं। क्या बात है। तो आप तैयार है दूसरे प्रश्न के लिए?
Yes ma'am.
Okay, दूसरा प्रश्न कंप्यूटर जी, देमल गुप्ता ये रहा आपकी स्क्रीन पर। The weight of diamonds is usually measured in what? A tola, B carat, C maund और D troy. Your time starts now.
Ma'am option B.
Option B carat, lock कर दे इसे।
Yes ma'am. Yeah ma'am, sure, lock कर।
ओके कंप्यूटर जी, देमल जी बोल रहे हैं कि ऑप्शन बी कैरेट पर लॉक लगाया जाए, क्या ये सही उत्तर है या नहीं हमें बताएं प्लीज। बी कैरेट भी बिल्कुल सही उत्तर है। तो देमल जी बढ़ते हैं आगे तीसरे प्रश्न की तरफ। इस प्रश्न में आपको एक ऑडियो क्लिप सुनाया जाएगा जिसे सुन के आपको बताना है कि ये आवाज किसकी है। तो आप तैयार हैं?
Yes ma'am.
Computer जी ऑडियो बजाया जाए।
Question is essay, about the essay. So essay, you have to write two essays presently. It's a complete one paper, three hours writing two essays. So it's a huge paper where you have to understand how to write an essay. When you're doing your answer writing practice, a lot of writing is already done. Then essay is just taking it forward, writing it ten times, say, of the answer which you write in general studies. So you have to have a clear understanding of flow, the introduction, how the body should be, how you conclude the essay.
तो आपके ऑप्शंस देमल जी ये रहे आपकी स्क्रीन पर। A Tina Dabi, B Shubhra Ranjan, C Bilkis Khatri या D Anu Kumari.
तो ma'am right answer is option C, Bilkis Khatri.
Are you sure? Lock कर दे?
Yes ma'am, lock. Sure ma'am.
Okay computer जी, देमल जी कह रहे हैं कि ऑप्शन सी बिल्किस खत्री को लॉक कर दिया जाए, तो क्या ये सही है या नहीं हमें बताएं प्लीज। बिल्किस खत्री बिल्कुल सही उत्तर है आपका। इतना जल्दी कैसे बता दिया देमल जी आपने?
मैम एक तो ये मतलब आई ए एस से रिलेटेड क्वेश्चन ही था, क्योंकि मैम एक अच्छी मेंटर है, करंट अफेयर्स का बहुत अच्छा कवरेज करती है the Hindu newspaper का।
हाँ हाँ ji ji ji,
तो मैं मैम को काफ़ी टाइम से फॉलो करता हूँ, तो जैसे ही मतलब वो आवाज़ मेरे कान पे स्ट्राइक की तो मेरे को इमीडिएटली पता लग गया था कि ये बिल्किस खत्री मैम की आवाज़ है। और बाकी मैं यही बोलूँगा कि जो भी मतलब ये देख रहे हैं अभी के बी आई kaun banega I A S, तो आप करंट अफेयर्स के लिए बिल्किस मैम को फॉलो कर सकते हो, जो कि एक बहुत ही रिलायबल सोर्स है।
क्या बात है जी, क्या बात है। एक्चुअली हमारी बस ये हमारे इंस्टीट्यूशन की यही कोशिश है कि जो डेडिकेटेड स्टूडेंट्स हैं उनको हम उनकी मंजिल तक पहुंचने में पूरी पूरी मदद करें। और देखिएगा आप भी एक दिन अपनी मंजिल पर ज़रूर पहुंचेंगे।
Thank you ma'am.
तो देमल, इसी के साथ आपने पहला पड़ाव पार कर लिया है और आपको मिलता है एशिया I A S institute की तरफ से एक constitutional map।
Thank you
बढ़ेंगे अब अगले प्रश्न की तरफ। चौथा प्रश्न देमल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। What is the common name for surgery conducted on coronary arteries that supply blood to the heart? A. Cataract, B. Gastric, C. Bypass, D. Debridement. Surgery on coronary arteries.
ma'am. Lifeline.
Please टिक टिक कीजिए, रुक जाए। देमल जी लाइफलाइन यूज करना चाहेंगे, लाइफलाइन दिखाई जाए कंप्यूटर जी। आपके पास तीन लाइफलाइन है, audience poll, fifty fifty, expert. आप कौन सी लेंगे?
Ma'am fifty fifty.
Fifty fifty. Fifty fifty lifeline Demal ji use करना चाहते हैं। दो गलत जवाबों को हटा दिया जाए। अब आपके पास है ऑप्शन बी गैस्ट्रिक और option C bypass.
Ma'am option C bypass.
Are you sure?
Yes ma'am.
Lock कर दिया जाए। ओके कंप्यूटर जी, सी बाईपास को लॉक किया जाए, बताया जाए कि ये सही उत्तर है या नहीं। सी बाईपास बिल्कुल सही उत्तर है आपका। कैसे पता लगाया आपने सी बाईपास?
मैम एक्चुअली मेरे को गैस्ट्रिक और कैटरेक्ट का पता था कि वो एक पेट से और एक आंख से रिलेटेड है, बट मेरे को जो फोर्थ डी ऑप्शन था एक्चुअली मेरे को उसका मीनिंग नहीं पता था, तो वहाँ पे कंफ्यूजन लग रहा था।
अच्छा, ओके ओके, बहुत अच्छा, वेल प्लेड। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो है आपका पांचवा प्रश्न, ये आपकी स्क्रीन के ऊपर। Which of these government schemes deals with the expansion of L P G connection to households below the poverty line? Your options are A. Nai Roshni Yojana, B. Mission Indradhanush, C. Ujjwala Yojana या D. Udan Yojana.
L P G connection.
Ma'am option C Ujjwala Yojana.
Option C Ujjwala Yojana के आप श्योर हैं?
Yes ma'am.
Demal जी कह रहे हैं कि ऑप्शन सी उज्ज्वला योजना पे ताला लगाया जाए। कंप्यूटर जी बताएं हमें कि क्या ये उत्तर सही है। वेल प्लेड देमल जी, उज्ज्वला योजना बिल्कुल सही उत्तर है। क्या बात है, क्या बात है। इसी के साथ देमल आपने दूसरा पड़ाव पार कर लिया है और आपको मिलता है एशिया आईएएस इंस्टीट्यूट की तरफ से एक गिफ्ट हैम्पर। अब अगला प्रश्न आ रहा है आपकी स्क्रीन पर देमल जी, ये रहा। What is the name of India's national aquatic animal? Options are A river dolphin, B crocodile, C catla fish और डी ग्रीन फ्रॉग। भारत का national aquatic animal.
Ma'am option A.
Option A river dolphin, lock कर दे इसे।
Yes ma'am, river dolphin. Yes ma'am.
ठीक है computer ji, option A river dolphin lock करें और हमें बताएं कि ये सही है या नहीं। बिल्कुल सही जवाब आपका देमल जी, रिवर डॉल्फिन। क्या बात है, क्या बात है। देमल जी हमें ये बताइए कि आप आईएएस ही क्यों बनना चाहते हैं?
Ma'am actually मेरा कोई बचपन से मेरा कोई ड्रीम नहीं था आईएएस बनने का, बट uh, इसकी वजह से मैम एक छोटी सी स्टोरी है, क्या मैं शेयर कर सकता हूँ?
जी बताइए हमें। बिल्कुल बिल्कुल, हम सब बहुत सुनने के लिए बेताब है आपकी स्टोरी, बताइए।
Ma'am as I belong to Jammu, तो मतलब वो थोड़ा वहाँ पे एल ओ सी वगैरह रहता है मतलब हमारे डिस्ट्रिक्ट पे, तो वहाँ पे ड्रग्स एक बहुत बड़ा मतलब ऐसा प्रॉब्लम है सोसाइटी में।
जी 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 जी
तो वहाँ पे ऐसे कहते हैं कि मतलब जिस डिस्ट्रिक्ट से मैं हूँ, कठुआ डिस्ट्रिक्ट, तो वहाँ पे एक टाइम पे ड्रग्स का बहुत ज़्यादा मतलब इफेक्ट हो चुका था, मतलब स्टूडेंट यंग यंगस्टर्स हमारे बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुके थे।
हाँ जी हाँ जी
तो वहाँ पे एक I A I P S lady आई थी, तो मेरे को मैम का नाम अभी कंफर्म याद नहीं है, बट मैं तो बहुत छोटा था वो टाइम पे, बट उन्होंने मतलब आगे काफ़ी एक अच्छा मूवमेंट चलाया था, जिससे मतलब कि जो मेरी डिस्ट्रिक्ट थी मतलब ऑलमोस्ट क्लीन हो चुकी थी पूरी। और जब मैम का ट्रांसफ़र आया था वहाँ से उस आईपीएस लेडी का, तो जो हमारे लोकल लेडी है जहाँ के रहने वाले, उन लोगों ने मैम उन प्रोटेस्ट किया था गवर्नमेंट के अगेंस्ट की they want कि वो अफसर वहीं पे रहे, क्योंकि उसकी वजह से उनके जो सोसाइटी में भी इफेक्ट आया था और जो उनके जो बच्चे थे खुद के मैम वो भी काफ़ी हद तक रिहैब हो चुका था।
हाँ जी जी अच्छा,
तो मेरे को वहाँ से ऐसा पता लगा कि एज ए सिविल सर्वेंट मतलब मैं अपनी सोसाइटी में कितना ड्रास्टिक चेंज ला सकता हूँ।
क्या कितना चेंज ला सकता हूँ। जी बिल्कुल बिल्कुल,
तो मुझे that टाइम पे रियलाइज हुआ कि एक सिविल सर्वेंट की क्या क्या पावर्स होती है, वो क्या क्या कर सकता है। तो उसके बाद मेरे को भी ऐसा लगा कि मेरे को भी कुछ सोसाइटी के लिए अच्छा करना चाहिए।
मुझे भी कुछ करना चाहिए सोसाइटी के लिए। क्या बात है, बहुत अच्छी बात है।
तो इस गेम को अब आगे बढ़ाएंगे देमल जी, आप अगले प्रश्न के लिए तैयार हैं?
Yes ma'am.
ठीक है कंप्यूटर जी, नेक्स्ट क्वेश्चन स्क्रीन पर दिखाया जाए। Your question is, where is Fort William located? Options are A Chennai, B Goa, C Kolkata और D Mysore.
Ma'am option C.
C Kolkata lock करते वैसे Computer जी सी कोलकाता लॉक करके मैं बताया कि ये सही है या नहीं।
Yes ma'am, sure sure ma'am.
Yes, it is the right answer. इसका भी फट से उत्तर दे दिया देमल जी आपने।
Ma'am actually ये क्वेश्चन काफ़ी बार रीड कर चुका हूँ मैं।
अच्छा अच्छा, ओके, क्या बात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देमल जी आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Name the largest fresh water lake in India. A Dal Lake, B Powai Lake, C Wular Lake और D Chilka Lake.
Ma'am option C Wular Lake.
Option C Wular Lake, आप श्योरली इसके साथ जाना चाहेंगे?
Yes ma'am.
Okay computer जी हमें बताया कि सी वुलार लेक सही उत्तर है या नहीं। सी वुलार लेक बिल्कुल सही उत्तर है देमल जी। बहुत अच्छा खेल रहे हैं आप, बहुत अच्छा खेल रहे हैं। और इसी प्रश्न के साथ देमल जी आपने जीत लिया है ये तीसरा पड़ाव और एशिया आईएएस इंस्टीट्यूट की तरफ से आपको मिलती है लक्ष्मीकांत की इक्कीस वॉल्यूम।
Thank you.
बढ़े अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ।
Sure ma'am.
ठीक है कंप्यूटर जी, अगला क्वेश्चन दिखाया जाए स्क्रीन पर। Lime is also written as A calcium hydroxide, B calcium oxide, C sodium oxide और D sodium hydroxide. Lime को और क्या बोलते हैं?
Ma'am life line.
टिक टिक जी प्लीज रुक जाइए। देमल जी लाइफलाइन यूज करना चाहते हैं, कौन सी लाइफलाइन यूज करेंगे आप देमल जी? फिफ्टी फिफ्टी आप ऑलरेडी यूज कर चुके हैं, अब आपके पास ऑडियंस पोल है और एक्सपर्ट एडवाइस है।
Ma'am audience के साथ जाना चाहता हूँ।
ऑडियंस के साथ जाना चाहेंगे? ठीक है ऑडियंस, अब आपको दस सेकंड दिए जाएंगे, आपको इसका सही जवाब देना है। ऑडियंस क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Lime is also written as calcium hydroxide, calcium oxide, sodium oxide और सोडियम हाइड्रोक्साइड। ओके, समय समाप्त होता है। आइए देखें ऑडियंस पोल क्या है। ऑडियंस ने सबसे ज्यादा वोट दिया है ऑप्शन बी को, तो क्या आप ऑडियंस के साथ जाना चाहेंगे देमल?
Of course ma'am.
ठीक है, देमल गुप्ता ऑडियंस के साथ जाना चाहते हैं। देखते हैं बी ऑप्शन सही है या नहीं। बिल्कुल सही ऑप्शन है बी। ऑडियंस ने जिता दिया है देमल को। प्लीज thank you बोले अपने ऑडियंस को।
क्या बात, क्या बात। अगले क्वेश्चन के लिए रेडी अब आप देमल?
Yes ma'am.
चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Mission Shakti was recently launched by A, Indian Space Research Organisation, B, Defence Research and Development Organisation, C, Indian Air Force या D, all of the above. Mission Shakti काफी चर्चा में रह चुका है।
Ma'am option B.
Option B, Defence Research and Development Organisation, lock कर दे इसे।
Yeah ma'am, D R D O. Yes ma'am.
Okay computer ji, option B Defence Research and Development Organisation को लॉक कर दे और हमें बताए कि ये सही है या नहीं। बिल्कुल सही उत्तर है डी आर डी ओ। अगला प्रश्न देमल जी आपकी स्क्रीन के ऊपर ये रहा। Which of the following has launched C Vigil? A, Election Commission of India, B, Department of Personnel, C, Central Vigilance Commission या D, none of the above. C Vigil किसने लॉन्च किया है?
Ma'am option A.
Option A Election Commission of India, इसके साथ जाना चाहेंगे आप?
Yes ma'am. Yes ma'am.
ठीक है computer ji, option A Election Commission of India को लॉक किया जाए और हमें बताए कि ये सही उत्तर है कि नहीं। बिल्कुल सही उत्तर है आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। तो देमल आपने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया क्यों बोला, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन क्यों नहीं?
Ma'am actually ये जो सी विजिल है ये एक एंड्रॉयड ऐप है जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने रिसेंटली लॉन्च की थी कि अगर कोई कोड ऑफ कंडक्ट को मतलब ऐसा वायलेट करता है तो उसके लिए हम मतलब सेम टाइम पे ऐप के थ्रू मतलब हम रिपोर्ट कर सकते हैं।
जी हम्म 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 हाँ जी बिल्कुल
तो मैम ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से रिलेटेड है और अभी इलेक्शंस का टाइम भी है कंट्री में, तो इसलिए मेरे को सेंट्रल विजिलेंस कमीशन पे कुछ इतना डाउट नहीं था।
जी जी ओके जी, बहुत खूब देमल, बहुत अच्छा एनालिसिस किया, क्या बात। तो देमल दसवें क्वेश्चन के साथ आपने क्लियर कर लिया है के बी आई का आखिरी पड़ाव और आपको मिलता है एशिया आई ए एस इंस्टीट्यूट की तरफ से एक स्मार्टफोन।
Thank you.
और आप हमारे साथ इतना अच्छा खेले उसके लिए हम आपको देते हैं पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट कूपन भी। तालियां बजती रहनी चाहिए देमल के लिए। तो देमल गुप्ता, हमें आपके साथ kaun banega ias खेल के बहुत बहुत अच्छा लगा आपको, हम आपके फ्यूचर के लिए बहुत बहुत शुभकामना देते हैं। Thank you so much. तालियां देमल गुप्ता। तो दोस्तों इसी के साथ हम ये शो यही समाप्त करते हैं। अगर आप भी आना चाहते हैं kaun banega ias में और बैठना चाहते हैं यहाँ के हॉट सीट पर हमारे साथ खेलना चाहते हैं ये गेम, तो आप रजिस्टर कर सकते हैं हमारी website W W W dot young I A S dot com पे। यहाँ पे आपको ऐसा कुछ रजिस्ट्रेशन फॉर्म दिखेगा, वहाँ पे आपको अपना नाम, ईमेल और मोबाइल नंबर देना है। फिर आपसे वो पूछेगा what you expect from Young I A S, तो वहाँ पे आपको फिलअप करना है के बी आई।
इस तरह से आप रजिस्टर कर सकते हैं, आ सकते हैं kaun banega IAS में है, बैठ सकते हैं हॉट सीट पर और खेल सकते हैं हमारे साथ kaun banega IAS, journey from an aspirant to an administrator. अब हम आपसे अलविदा लेंगे। गुड बाय, खुदा हाफिज, सायोनारा।